हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं HP LaserJet 1018 printer के ड्राइवर को, वो भी अपने Windows 7 के PC या फिर Laptop में। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो चलिए अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहां पे दो लिंक होगी, Mega की होगी और दूसरी होगी Google Drive की। किसी भी लिंक के ऊपर क्लिक कर दीजिए, वो लिंक आपके वेब ब्राउजर में ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको डाउनलोड मिलेगा, डाउनलोड के ऊपर जाइए, डाउनलोड एज अ जिप के ऊपर जाइए और ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। कुछ ज़्यादा बड़ी फाइल नहीं है, कुछ ही सेकंड्स में ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। तब तक वेट कीजिए। हमारी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। शो ऑल में जाएंगे, शो इन अ फोल्डर में जाएंगे, इसे मिनिमाइज कर लेंगे, इसे ड्रैग करके डेस्कटॉप में लाएंगे, क्लोज कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी जिप फाइल है, इसे हम अनजिप कर सकते हैं। राइट क्लिक करेंगे, एक्सट्रैक्ट ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे, एक्सट्रैक्ट कर देंगे, एक नई फोल्डर बन जाएगी। क्लोज करेंगे इसे, यहाँ पे ये फोल्डर है, डबल क्लिक करेंगे, इसके अंदर एक फोल्डर है, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारी सेटअप फाइल है और इसे हम मैन्युअली इंस्टॉल करने वाले। क्लोज करेंगे। तो मैन्युअली इंस्टॉल करने के लिए स्टार्ट में जाएंगे, कंट्रोल पैनल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स होगा, डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स के ऊपर क्लिक करेंगे, टॉप में ऐड अ printer होगा, ऐड अ printer के ऊपर क्लिक करेंगे। ऐड अ printer के ऊपर क्लिक करने के बाद मिनिमाइज कर देंगे इसे और ऐड अ लोकल printer के ऊपर हमें क्लिक करना है। ऐड अ लोकल printer के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे पोर्ट होगा, तो पोर्ट ही इस सारे इंस्टॉलेशन का मेन पार्ट है। तो यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे अगर HP printer, HP printer device, HP का कुछ भी मिलता है तो उसे सेलेक्ट करेंगे, नहीं मिलता है तो नेक्स्ट ऑप्शन होगा USB, USB zero zero one, zero zero two, zero zero three, zero zero four, कौन सा भी USB हम सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हार्ड डिस्क में जाएंगे, ब्राउज में जाएंगे, डेस्कटॉप में जाएंगे, हमारे HP printer को सेलेक्ट करेंगे, डबल क्लिक करेंगे, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक फाइल होगी, वो होगी हमारे ड्राइवर की फाइल, उसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन कर लेंगे, ओके कर लेंगे। यहाँ पे बहुत सारे printer हो गए, हमारे printer को सेलेक्ट करेंगे, HP LaserJet 1018, इसे सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट के ऊपर जाएंगे। या यहाँ पे HP printer का नाम होगा, आप कोई भी नाम दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे HP LaserJet 1018 दे के रखा है, या फिर ये ऑटोमेटिक आ चुका है, आप नाम बदल भी सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, ये printer install हो जाएगा कुछ ही सेकंड में। अगर आप चाहते हो printer टेस्ट पेज लेना तो printer टेस्ट पेज के ऊपर क्लिक करेंगे या फिर फिनिश के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब हम चेक करेंगे हमारा printer प्रॉपरली इंस्टॉल है या नहीं। स्टार्ट में जाएंगे, कंट्रोल पैनल के ऊपर क्लिक करेंगे, डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए HP LaserJet 1018 आ चुका है। इसका मतलब ये printer प्रॉपरली हमारे Windows 7 में इंस्टॉल हो चुका है। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।